Dream Classes के नोट्स को खरीदने के लिए हमें आप इस नंबर पे संपर्क करें, कॉल करें। ऑल सब्जेक्ट की फीस मात्र चार सौ निन्यानवे है। अगर आप इस नोट्स को खरीदते हैं तो आपको लाइव क्लास मुफ्त दी जाएगी और क्रैश कोर्स फ्री रहेगा। तो चार सौ निन्यानवे में ऑल सब्जेक्ट है। इस बार अगर बोर्ड का एग्जाम देने वाले हैं जल्दी से संपर्क।
Hello students, welcome to Dream Classes. आज आपका फिजिक्स का टेंथ लाइव ऑब्जेक्टिव सॉल्यूशन शुरू होने वाला है। आप लोग इस लाइव सेशन को ज्वाइन करना ना भूलें, चूँकि अब क्या है हमारा एग्जामिनेशन में बहुत कम ही समय बचा है और एग्जामिनेशन का जो हाई वोल्टेज ड्रामा जो है अपने चरम सीमा पे है। तो आप लोग इस सेशन में को ज्वाइन कर अपना प्रेशर को कम कर सकते हैं और जो भी क्वेश्चन इस सेशन में है ये हमारा काफ़ी चुनिंदा क्वेश्चन में से एक है। तो चलिए आप लोग जल्दी से इस सेशन को ज्वाइन कीजिए और इस वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखना ना भूलेंगे। तो चलिए आज की लाइव सेशन की शुरुआत हम पहले क्वेश्चन से करते हैं। आपका <clears throat> पहला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन बोर्ड पे है, कहता है एक प्रोटॉन एवं एक इलेक्ट्रॉन को एक समान विद्युत क्षेत्र में रखा जाता है तो क्या होता है। पहला ऑप्शन है आपका उन पर लगे विद्युत बल बराबर होंगे, बी उनके त्वरण बराबर होंगे, सी विद्युत बलों के परिमाण बराबर होंगे और इनमें से कोई नहीं। <coughs> आपके स्क्रीन बोर्ड पे क्वेश्चन दिख रहा होगा, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और कहता है कि एक प्रोटॉन और एक इलेक्ट्रॉन को एक समान विद्युत क्षेत्र में रखा जाता है तो आपका चार विकल्प है, चार विकल्प में से कोई एक ही आंसर होगा इसका। तो मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे जो है इस लाइव सेशन में जुड़ना शुरू हो गए हैं और थोड़ा भीड़ को बढ़ाइए, ठीक है, फिर लाइव सेशन आगे चलेगा। तो चलिए मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे इसका ऑप्शन करना शुरू भी कर दिए हैं और लगभग जो है 40 से 50% बच्चे जो है ऑप्शन नंबर सी के साथ जा रहे हैं। मैं देखता हूँ कि क्या इसका आंसर होना चाहिए, ठीक है, कि ये एक प्रोटॉन एक इलेक्ट्रॉन जो है एक समान विद्युत क्षेत्र में रखा जाता है तो यहाँ पे विद्युत बलों के जो परिमाण होंगे ना, यानी कि आपका magnitude of electric force equal होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है आपका करेक्ट आंसर होगा।
तो चलिए अब हम दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इस सेशन का हमारा क्वेश्चन नंबर दूसरा जो है ये आपका काफ़ी वी वी आई क्वेश्चन है और शायद ये आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी होगा। कहता है निम्न में कौन विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है? ऑप्शन ए प्रकाश तरंग, बी एक्सरे किरण, सी जो है ध्वनि तरंग और डी जो है अवरक्त किरण। यानी कि आपको इसमें क्या है कि आपको बतानी है कि इसमें कौन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव नहीं है। पहला ऑप्शन जो है लाइट वेव, दूसरा है एक्सरे किरणें एक्सरेज, और सी जो है साउंड वेव, डी जो है शायद इसका होता है अल्ट्रा रेज। बताइए कि इसका सॉल्यूशन क्या होगा क्वेश्चन नंबर दूसरा का, निम्न में कौन विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है। और ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, और ये आपका बोर्ड मॉडल साबित भी हो सकता है यह क्वेश्चन। मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे इसका ऑप्शन करना शुरू भी कर दिए हैं और कुछ बच्चे सही भी आंसर कर रहे हैं, कुछ बच्चे गलत भी इसका आंसर कर रहे हैं, लेकिन मैं अब इसका आंसर बताने वाला हूँ, सस्पेंस नहीं रखूँगा। तो चलिए ऑप्शन नंबर सी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा बाबू। नहीं, ध्वनि ध्वनि तरंग जो होती है ये हमारा विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं होता है, यानी साउंड वेव जो होता है हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है वेव जो है नहीं होता है। तो चलिए अब हम तीसरे क्वेश्चन को देखते हैं कि आपका तीसरा क्वेश्चन है क्या। तो देखिए तीसरा क्वेश्चन जल्द ही आपके स्क्रीन बोर्ड पे आ गया। कहता है साइक्लोट्रॉन किस कण को उच्च ऊर्जा एक त्वरित करने के लिए उपयुक्त नहीं है। साइक्लोट्रॉन किस कण को उच्च ऊर्जा त्वरित करने के लिए उपयुक्त नहीं है? आपका ए ऑप्शन है proton, B electron, C deuteron और डी अल्फा कण। ये काफ़ी वीवीआई क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन के लिए साबित हो सकता है। इस क्वेश्चन में आप लोग का वेट करना चाहूँगा, क्योंकि ये तीसरा नंबर क्वेश्चन जो है लाइव सेशन का काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैं देख रहा हूँ कि बहुत काफ़ी संख्या में बच्चे इस सेशन को ज्वाइन कर चुके हैं। तो ज़रा फटाफट इसका आंसर कीजिए कि वो क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर क्या होगा। A proton, B electron, C deuteron और डी अल्फा कण। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे जो है आंसर करना शुरू भी कर दिए हैं और मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे जो है इसका आंसर आपका कुछ बच्चे जो है ऑप्शन ए भी कर रहे हैं, कुछ बच्चे बी भी कर रहे हैं। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन का मैं ही सॉल्यूशन बता देता हूँ कि ऑप्शन नंबर बी जो है करेक्ट आंसर होगा। चलिए इस लाइव सेशन का चौथे क्वेश्चन में मजा लिया जाए।
क्वेश्चन नंबर फोर देखिए क्या है, कहता है प्रत्यावर्ती विभव लगाने पर एक दिष्ट धारा उत्पन्न करने वाले संयंत्र का नाम है दिष्टकारी, बी ट्रांसफार्मर, सी ऑसिलेटर और डी है फिल्टर। फिर से क्वेश्चन एक बार सुनिएगा, कहता है प्रत्यावर्ती विभव लगाने पर एक दिष्ट धारा उत्पन्न करने वाले संयंत्र का नाम क्या है, यानी कि डिवाइस का नाम पूछ रहा है, ठीक है, यानी कि अल्टरनेटिंग पोटेंशियल। तो इस क्वेश्चन का मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे जो है ऑप्शन करना शुरू भी कर दिए और ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर। चलिए मैं बताना चाहता हूँ कि इस क्वेश्चन का आंसर बाबू ए ऑप्शन होगा। चलिए अब हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगला क्वेश्चन हमारा क्या है। तो देखिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पे है, कहता है कि प्रत्यावर्ती धारा निम्न में से कौन सा प्रभाव प्रदर्शित करती है? ए रासायनिक, बी ऊष्मीय, सी चुंबकीय और डी ऑल। प्रत्यावर्ती धारा जो है, अल्टरनेटिंग करंट जो है, कौन से प्रभाव को प्रदर्शित करती है? ए रासायनिक, बी ऊष्मीय, सी चुंबकीय, डी ऑल। माने कि इसमें से सभी जो गुण है रासायनिक, ऊष्मीय और चुंबकीय तीनों। ये क्वेश्चन नंबर फाइव है। मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे जो है इसका आंसर करना शुरू भी कर दिए हैं। कुछ बच्चे इस बार शुरुआत बी ऑप्शन से किए हैं और कुछ बच्चे ए भी कर रहे हैं, कुछ बच्चे सी भी कर रहे हैं। चलिए मैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन मैं बताता हूँ कि ऑप्शन नंबर बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है हमारा ये भी अच्छा क्वेश्चन है। कहता है कि जब दो उत्तल लेंस परस्पर संपर्क में रखे हैं तो समतुल्य लेंस है ए उत्तल, बी अवतल, सी समतलावतल, डी बेलनाकार। यानी कि कह रहा है कि जब दो कॉन्वेक्स लेंस को एक दूसरे के संपर्क में, एक दूसरे के कांटेक्ट में रखा जाए तो इसका इक्विवेलेंट लेंस जो होगा उसका बिहेव कैसा होगा? आपका उत्तल होगा कि अवतल होगा कि समतलावतल होगा कि बेलनाकार होगा? ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा। तो मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे जो है इस बार क्वेश्चन का आंसर करना शुरू भी किए, कुछ बच्चे सही भी कर रहे हैं, कुछ बच्चे गलत कर रहे हैं, लेकिन शायद सेवेंटी परसेंट बच्चे जो है ऑप्शन नंबर ए के साथ जा रहे हैं, इसका ए ऑप्शन ही करेक्ट आंसर होगा। चलिए अब लाइव सेशन को और रोचक दौर में पहुंचाया जाए और ये क्वेश्चन नंबर सातवां प्रश्न जो है आपके स्क्रीन बोर्ड पे दिख रहा होगा। कहता है एक आवर्धक ग्लास जिसकी क्षमता बारह डायोप्टर है कि आवर्धक क्षमता क्या है?
आपका ए ऑप्शन है फोर, बी है बारह सौ, सी है तीन और डी है पच्चीस। क्वेश्चन नंबर सेवन, ये कंफ्यूजिंग वाला क्वेश्चन है। कहता है एक आवर्धक ग्लास है जिसकी क्षमता बारह डायोप्टर है, तो उसकी आवर्धक क्षमता कहता है निकालने के लिए magnifying power. Question number seven में देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे जो है ये कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। तो मैं इसका आंसर मैं ही बता देता हूँ कि ए ऑप्शन जो है आपका करेक्ट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आठवां प्रश्न जो है आपके सामने आपके स्क्रीन बोर्ड पर ये है, जरा देखते हैं कि इस आठवां प्रश्न है क्या हमारे सामने। कहता है जब प्रकाश की एक किरण स्लैब में प्रवेश करती है तो इसका तरंग दैर्ध्य क्या होता है? बढ़ता है, घटता है, अपरिवर्तित रहता है और डी आंकड़े पूर्ण नहीं है। ये क्वेश्चन कहता है कि जब प्रकाश की रेज जो है एक स्लैब में इंटर करती है तो इसका वेव लेंथ में क्या प्रभाव पड़ता है? इंक्रीज करता है कि डिक्रीज करता है कि कांस्टेंट रहता है? और डी ऑप्शन जो है हमारा कहता है कि ये जो क्वेश्चन है हमारा पूर्ण नहीं है। क्वेश्चन नंबर आठवां प्रश्न जो है इस लाइव सेशन का मैं देख रहा हूँ बहुत सारे बच्चे जो है इसका ऑप्शन करना शुरू भी कर दिए हैं और बहुत सारे बच्चे जो है इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन बी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं। मैं देखता हूं कि इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होना चाहिए कि जब प्रकाश की किरण एक स्लैब में प्रवेश करती है तो वहाँ पे क्या है ना कि फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होता है, वेलोसिटी चेंज हो जाता है। इसका मतलब लैम्डा जो है हमारा घटता है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है? कहता है जो युक्ति मॉडलन तथा बी मॉडलन दोनों कार्य करती है कहलाती है लेसर, रडार, फैक्स और मोडेम। ये मुझे अच्छा क्वेश्चन लग रहा है और ये वी वी आई हो भी हो सकता है आपके एग्जामिनेशन के लिए। कहता है जो युक्ति मॉडलन तथा बी मॉडलन दोनों का कार्य करती है कहलाती है लेसर, रडार, फैक्स और D modem. Question number nine, question number nine है हमारा ये लाइव सेशन का। मैं देख रहा हूँ कि बच्चे आंसर करना शुरू भी कर दिए हैं, काफ़ी एनर्जेटिक हो गए हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, चलिए मैं ही बता देता हूँ कि इस जो युक्ति मॉडलन तथा बी मॉडलन दोनों का कार्य करती है मोडेम कहलाती है, ऑप्शन नंबर डी। ये क्वेश्चन नंबर दस, दसवां जो है कहता है ये हमारा सेमीकंडक्टर से लिया गया है। कहता है पी टाइप का अर्धचालक बनाने के लिए जर्मेनियम को डोप किया जाता है किससे? गैलियम से, बोरोन से, एल्यूमिनियम से और फास्फोरस से। <clears throat> बताइए। क्वेश्चन नंबर टेन है आपके स्क्रीन बोर्ड पे दिख रहा होगा कि हमारा पी टाइप का अर्धचालक बनाने के लिए जर्मेनियम को डोप किया जाता है किससे। मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे इसका आंसर सही भी कर रहे हैं और कुछ गलत भी कर रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर का ए आंसर होगा गैलियम से। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए आपके स्क्रीन बोर्ड पे दिख रहा होगा, कहता है कि नाभिकों को मिलाने से नए नाभिक के बनने पर बनने और ऊर्जा के मुक्त होने की घटना को क्या कहते हैं। नाभिकों को मिलने से एक नए नाभिक के बनने और ऊर्जा के मुक्त होने की घटना जो है क्या कहलाती है। पहला है नाभिकीय संलयन, बी नाभिकीय विखंडन, सी श्रृंखला क्रिया और डी जो है त्वरणांतरण। चलिए काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन है इस सेशन का। तो नाभिकीय विखंडन तो हो नहीं सकता है, ठीक है, चूँकि वहाँ पर तो बड़े नाभिक दो छोटे छोटे नाभिक में विखंडित हो जाते हैं। और यहाँ हमारा क्या है कि नए न्यूक्लियस का फॉर्मेशन होता है और इससे ऊर्जा मुक्त होती है। तो ये ऐसा क्रिया जो है नाभिकीय संलयन में होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ये हमारा बाइनरी ऑपरेशन का है और आपको जो है इसमें है बदलना है decimal system to binary system. पंद्रह का द्विधारित तुल्यांक है one zero one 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 whole two, one zero zero one zero whole two, one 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 whole two और डी जो है one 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 zero zero whole two. आप इसको डेसिमल सिस्टम को बाइनरी सिस्टम में बदलिए। हमारा दो तरह का सिस्टम होता है बुलियन अलजेब्रा में। ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है आपका। तो मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे इसका आंसर करना शुरू भी कर दिए हैं और 50 से 60 परसेंट बच्चे जो है इसका ऑप्शन सी कर रहे हैं। तो चलिए 15 का बाइनरी जो होता है सिस्टम, मैंने बाइनरी तुल्यांक जो होता है ये वन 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 का होल टू होता है, option number C correct answer होगा। चलिए अब देखा जाए कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है। ये भी लगता है हमारा क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर थर्टीन कहता है सोलह इलेक्ट्रॉन और ऊर्जा का फोटोन हाइड्रोजन परमाणु को मूल ऊर्जा स्तर में आयनित करता है, परमाणु बाहर से जाने वाले इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा क्या होगी। यानी परमाणु से जो हमारा इलेक्ट्रॉन मुक्त होता है उसका हमको काइनेटिक एनर्जी निकालना है। ये ऑप्शन उनतीस दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट, बी जो है सोलह इलेक्ट्रॉन वोल्ट, सी जो है तेरह दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट, डी जो है दो दशमलव चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट।
इस क्वेश्चन में आप लोग का वेट करना चाहूँगा कि आप बताइए कि 16 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा का फोटोन हाइड्रोजन परमाणु को मूल ऊर्जा स्तर में आयनित करता है तो परमाणु से बाहर जाने वाले इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा क्या होगी। मैं देख रहा हूँ कि बच्चे इसका आंसर कर रहे हैं, ठीक है। ये कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन है तो इसमें थोड़ा सा समय लगेगा। चलिए मैं इसका ऑप्शन बता देता हूँ कि डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। ये देखिए, ये आपका वीवीआई बोर्ड मॉडल साबित हो सकता है। क्वेश्चन कहता है रेडबर्ग नियतांक का मात्रक क्या है? Metre inverse metre second inverse second. Rydberg का नियतांक का मात्रक क्या है बताइए। ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। और ये क्वेश्चन जो है हमारा इस लाइव सेशन का चौदहवां प्रश्न है और इसका क्वेश्चन आप लोग बताने, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। यानी कि आपका ऑब्जेक्टिव जो आएगा एग्जामिनेशन में उसमें आपका एक क्वेश्चन जो है एसआई मात्रक से एक विमीय सूत्र से होता है। मैं देख रहा हूँ कि बच्चे इसका आंसर जो है ना, कुछ बच्चे ए कर रहे हैं, कुछ बच्चे बी भी कर रहे हैं, कुछ बच्चे सी भी कर रहे हैं। चलिए कोई बात नहीं, मैं इसका आंसर बताता हूँ कि ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए आपके स्क्रीन बोर्ड पे है, ये हमारा फिजिकल ऑप्टिक्स से लिया गया क्वेश्चन है। कहता है यंग के द्विक रेखा छिद्र प्रयोग में स्लिटों के बीच अंतराल आधा एवं स्लिट व पर्दे के बीच की दूरी दूनी कर दिए जाए तो फ्रिंजों की चौड़ाई यानी कि विड्थ ऑफ फ्रिंजेज क्या होगा, फ्रिंज की चौड़ाई में क्या परिवर्तन होगी। पहला ऑप्शन वही रहेगा, बी आधी हो जाएगी, सी दुगनी हो जाएगी, डी चार गुनी हो जाएगी। यानी यंग डबल एक्सपेरिमेंट जो होता है, हमारा फिजिकल ऑप्टिक्स से लिया क्वेश्चन है, ये फ्रिंज की चौड़ाई पर आधारित प्रश्न है। तो ये क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो है ना काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और काफ़ी वीवीआई साबित हो सकता है आपके एग्जामिनेशन के लिए। मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे क्वेश्चन करना का आंसर करना थोड़ा सा कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन है। चलिए अब मैं इसका आंसर बताता हूँ कि डी नंबर करेक्ट आंसर होगा। चलिए अब हम इस सेशन का अगला क्वेश्चन देखते हैं कि क्या है आपके स्क्रीन पर। कहता है खगोलीय दूरबीन में अंतिम प्रतिबिंब होता है आभासी और सीधा, आभासी और उल्टा, और वास्तविक और सीधा, और वास्तविक और उल्टा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, बहुत सारे बच्चे ये हमारा खगोलीय दर्पण दूरबीन है हमारा, यानी इसको टेलीस्कोप कह सकते हैं। इसमें जो है देख रहा हूँ बच्चे आंसर करना शुरू कर दिए हैं। इस बार 80 से 90 परसेंट बच्चे जो है ऑप्शन नंबर बी के साथ जाना जा रहे हैं। मैं भी ऑप्शन नंबर बी के साथ ही जाना पसंद करूंगा।
चलिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है। कहता है कांच के एक अवतल लेंस को जब जल में डुबाया जाता है तो क्या होता है? कम अभिसारी, अधिक अभिसारी, कम अपसारी और अधिक अपसारी। यानी कि यहाँ पर जो है कन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग की बात हो रही है। तो बताइए कि इसका क्वेश्चन क्या होगा। सत्रहवां नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन बोर्ड पे है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन। मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे जो है इसका आंसर करना शुरू भी कर दिए हैं और इस बार इस क्वेश्चन का स्टार्टिंग सी से कर रहे हैं। कुछ बच्चे जो है डी पर भी जा रहे हैं, कुछ बच्चे बी पर भी जा रहे हैं, कुछ बच्चे ए पर भी जा रहे हैं। चलिए कोई बात नहीं, इस क्वेश्चन का मैं ही आंसर करता हूं कि सेवनटीन का सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। ये देखिए आपका क्या है, कहता ये तो आपका बहुत ही इजी क्वेश्चन है जी। कहता वायुमंडल की उपस्थिति में पृथ्वी से आसमान का रंग क्या दिखाई देता है? काला, नीला, नारंगी और लाल। क्वेश्चन नंबर एटीन, वायुमंडल की उपस्थिति में पृथ्वी से आसमान का रंग दिखाई देता है। क्वेश्चन नंबर एटीन है। चलिए इस लाइव सेशन को और रोचक दौर में पहुंचाया जाए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए क्या कहता है। कहता है प्रकाश किस प्रकार के कंपनी से बना होता है? ईथर कण, वायु कण, विद्युत व चुंबकीय क्षेत्र और डी नन। यानी प्रकाश किस प्रकार के कॉम्बिनेशन से बना होता है, ये होना चाहिए था क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन यानी कि उन्नीसवां नंबर प्रश्न है कि प्रकाश किस प्रकार के कॉम्बिनेशन से बना होता है, किसके संयोग से बना होता है, ये होना चाहिए था क्वेश्चन में। मैं देख रहा हूँ कि बच्चे इसका आंसर करना शुरू भी कर दिए हैं और बहुत अच्छे आप लोग जवाब दे रहे हैं, मैं इससे काफ़ी खुश हूँ। उन्नीस का ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए ये हमारा क्वेश्चन नंबर बीस जो है ये आपका क्या कहता है, सो देखिए कहता है अवरक्त किरणों के अध्ययन के लिए जिस पदार्थ का प्रिज्म प्रयुक्त करते हैं वह है क्राउन कांच, रॉक साल्ट, फ्लिंट कांच और क्वार्ट्ज। ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है। कहता है अवरक्त किरणें के अध्ययन करने के लिए किस पदार्थ का प्रिज्म प्रयोग करते हैं, किस प्रकार का? जी हाँ, नहीं, अवरक्त किरणों के अध्ययन के लिए जिस पदार्थ का प्रिज्म प्रयुक्त करते हैं वह है क्राउन कांच, रॉक साल्ट, फ्लिंट कांच और क्वार्ट्ज। बी का ऑप्शन नंबर बाबू बी जो है करेक्ट आंसर है।
चलिए ये क्वेश्चन हमारा काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। कहता है कोहरे में फोटोग्राफी के लिए प्रयुक्त फिल्म होती है साधारण, पराबैंगनी, पोलेराइड, अवरक्त। 21 नंबर क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ये वीवीआई भी साबित हो सकता है बच्चों। कहता है कोहरे में फोटोग्राफी के लिए प्रयुक्त फिल्म होती है तो अवरक्त होती है, ऑप्शन नंबर डी। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 कहता है गामा किरणों में उच्च भेदन शक्ति का कारण है कम तरंग दैर्ध्य, अधिक तरंग दैर्ध्य, आवेश का ना होना, अधिक आवेश का होना। गामा किरणें में उच्च भेदन क्षमता जो होती है किसके कारण होती है आपको ये बतानी है। कम तरंग दैर्ध्य, अधिक तरंग दैर्ध्य, आवेश का ना होना, डी आवेश का होना। देख रहा हूँ कि बच्चे इसका आंसर करना शुरू भी कर दिए हैं और कुछ बच्चे सही भी हैं, कुछ बच्चे गलत भी हैं। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए नंबर होगा बच्चों। ये क्वेश्चन नंबर 23 देखिए आपके स्क्रीन बोर्ड पर क्या है। कहता है उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा निर्भर करती है प्रकाश की तीव्रता पर, प्रकाश के तरंगदैर्ध्य पर, धातु के कार्यफलन पर, डी नन। उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा निर्भर करती है प्रकाश की तीव्रता पर, प्रकाश के तरंगदैर्ध्य पर, धातु के कार्यफलन पर, D none. Question number 23 का ऑप्शन नंबर बी जो है करेक्ट आंसर होगा। ये देखिए हमारा ये भी फिजिकल ऑप्टिक्स से लिया गया क्वेश्चन है और कहता है कि दो स्रोतों को कला संबंध तब कहा जाता है जब उनके कलांतर में बराबर परिवर्तन हो रहा है, कलांतर नियत होता है, कलांतर में आवर्ती परिवर्तन होता है, कलांतर में अनियमित परिवर्तन होता है। यानी कि कलांतर यानी कि फेज डिफरेंस होना चाहिए इसका इंग्लिश, ठीक है। दो स्रोतों का कला संबंध तब कहा जाता है जब कलांतर में बराबर परिवर्तन हो रहा है, कलांतर नियत है, कलांतर में आवर्ती परिवर्तन होता है, कलांतर में अनियमित परिवर्तन होता है। चौबीसवां प्रश्न है हमारे स्क्रीन बोर्ड पे, यानी आप फेज डिफरेंस जो होता है कांस्टेंट होता है, ऑप्शन नंबर बी। ये काफ़ी वीवीआई क्वेश्चन साबित हो सकता है एग्जामिनेशन के लिए। कहता है सामान्य समायोजन में खगोलीय दूरदर्शक की लंबाई होती है F O minus F E, F O into F E, F O बटा एफ ई और डी जो है F O plus F E. यानी खगोलीय दूरबीन जो होती है उसके नली की लंबाई जो है हमें बतानी है कि क्या होगा। मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे जो है यानी कि 70% बच्चे जो है ऑप्शन नंबर डी के साथ जा रहे हैं, तो ये ऑप्शन नंबर डी ही करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए 26 नंबर क्वेश्चन जो है कहता है, क्या कहता है सो देखिए, कहता है कि एक्सरे किरणें होती है ऋणाविष्ट कणों से, धनाविष्ट कणों से, विद्युत चुंबकीय विकिरणों से, न्यूट्रॉन की धारा से। एक्सरे किरणें बनी होती है यानी कि एक्सरे किरण का फॉर्मेशन जो होता है किससे होता है। छब्बीसवां नंबर प्रश्न।
मैं देख रहा हूँ कि बच्चे काफ़ी अच्छा जा रहे हैं, काफ़ी अच्छा आंसर कर रहे हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट आंसर होगा। ये भी देखिए काफ़ी आपका अच्छा क्वेश्चन है। कहता है कि प्रकाश के रैले प्रकीर्णन में प्रकीर्णित प्रकाश का परिमाण तरंगदैर्ध्य के समानुपाती होता है, लैम्डा के रूप में, वन बटा लैम्डा स्क्वायर के रूप में, वन लैम्डा क्यूब के रूप में, डी जो है वन बटा लैम्डा फोर के रूप में। ट्वेंटी सेवन अच्छा काफ़ी रोचक क्वेश्चन है, डी ऑप्शन होगा बच्चों। वस्तु से बड़ा आभासी प्रतिबिंब बनता है उत्तल दर्पण से, ये तो यार कोई भी बता देगा। वस्तु से बड़ा आभासी प्रतिबिंब बनता है उत्तल दर्पण से, अवतल दर्पण से, समतल दर्पण से, D none. Question number twenty eight, वस्तु से बड़ा आभासी प्रतिबिंब तैयार हमेशा बनता है अवतल दर्पण में बनता है, कॉन्वेक्स मिरर। क्वेश्चन नंबर उनतीस आपके स्क्रीन बोर्ड पर कहता है प्रकाश के कणिका सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? Huygens, Newton, Fresnel, Maxwell. ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन और वीवीआई साबित हो सकता है। प्रकाश के कणिका सिद्धांत के प्रतिपादक थे हाइगेंस, न्यूटन, फ्रेनल, मैक्सवेल। मैं देख रहा हूं कि बच्चे इसका आंसर करना शुरू भी कर रहे हैं। इस बार जो है ऑप्शन नंबर जो है बी के साथ जा रहा है। ये क्वेश्चन नंबर तीस है और इस सेशन का आखिरी क्वेश्चन है। कहता है मृग मरीचिका का कारण है विवर्तन, प्रकीर्णन, व्यतिकरण, अपवर्तन और पूर्ण आंतरिक परावर्तन। मृग मरीचिका ये हमारा मरुस्थल क्षेत्र में होता है। मृग मरीचिका देखने को मिलता है गर्मियों के दिनों में। चलिए, बहुत सारे बच्चे जो है इसका ऑप्शन जो है एक भी कर रहे हैं, कुछ बच्चे इस बार डी भी कर रहे हैं, कुछ बच्चे सी भी कर रहे हैं। क्वेश्चन का मैं ही सॉल्यूशन बताता हूँ कि ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट आंसर होगा। तो ये हमारा इस सेशन का आखिरी प्रश्न था। तो बेस्ट ऑफ लक।